आज हम लोग सीखेंगे कि सीरीज बोर्ड कैसे बनाते हैं और उसका इस्तेमाल कैसे करते हैं, उसका यूज कैसे करते हैं। मतलब कि जो सीरीज लैंप होता है, जो टेस्ट लैंप होता है, जैसे हम लोग टेस्ट करते हैं किसी पंखे को या किसी मोटर को कि वो सही है या ख़राब है, उसे हम कैसे ईजिली अपने घर पे बना सकते हैं और उसका यूज कैसे किया जाता है, ये दोनों चीज़ें आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। तो, तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि सीरीज लैंप कैसे बनाते हैं, फिर उसके बाद बताऊँगा कि सीरीज लैंप का यूज कैसे किया जाता है। तो यहाँ पे देखिए, आपको लेना पड़ेगा एक बल्ब और उस बल्ब में लगाना होगा एक होल्डर और उसमें से निकालना होगा दो वायर, मतलब एक बल्ब से दो वायर आपको निकालना होगा। तो यहाँ पे देखिए दो वायर निकल चुके हैं, एक ये वायर है और एक ये वायर है। और मैं आपको बता दूं कि जो बल्ब रहेगा इसका जो वाट होना चाहिए ना, ये 100 वाट होना चाहिए या उससे ज़्यादा होना चाहिए, तो ये ज़्यादा बेहतर होता है। एलईडी से आप उतना सही नहीं चेक कर पाएंगे, इसलिए आप 100 वाट बल्ब का ही यूज करें। तो अब देखिए यहाँ पे ये दो वायर इस बल्ब से निकल गए, फिर उसके बाद आपको एक्स्ट्रा एक वायर और लेना होगा। एक वायर और लेकर के आप क्या करेंगे, चलिए एक वायर हम और हम ले लेते हैं एक्स्ट्रा। ये एक वायर है, एक वायर ये है, एक वायर ये है, ये मिला के सब तीन वायर हो गए। अब आपको क्या करना, मान लीजिए अपने घर में टेम्परेरी बनाना चाहते हैं सीरीज लैंप, मतलब जल्दी से बना लें उसको, तो उसके लिए क्या है कि बस आपको एक बल्ब होल्डर लेना है, उसमें से दो वायर निकालना है और उसके बाद एक वायर और ले लेना है। दो वायर ये हो गए, इसके एक पॉइंट से ये आ गया वायर, एक पॉइंट से ये आ गया, उसके बाद एक वायर ये है, मतलब सब मिला के तीन वायर हो गए। तो आपको करना क्या होगा, जो आपकी सॉकेट रहेगी ना, जो फाइव पिन या थ्री पिन या टू पिन जो भी सॉकेट रहेगी, इसमें फेस न्यूट्रल आता है, उसी में ये दोनों वायर ले आके डाल देना है। चलिए मान लीजिए कि हमारी ये थ्री पिन सॉकेट है और इसी में हमें क्या करना होगा, इसको ले जा करके इसको डालना रहेगा। देखिए इसको ले जा करके एक को डाल देंगे इधर दाएं बाएं वाले में, एक को डाल देंगे दाएं वाले में। तो जब इसको इसमें डाल देंगे ना, एक तार को, मतलब दो तार को, एक बल्ब वाले को और एक इसको डालेंगे जो ये सिंगल तार है। तो इन दोनों तारों को डालने के बाद अब देखिए जैसे ही हम इसको आपस में मिलाएंगे तो ये बल्ब ऑन हो जाएगा, मतलब ये अब सीरीज लैंप बन चुका है। तो इस तरीके से सीरीज लैंप बनाते हैं, मतलब टेस्टिंग लैंप बनाते हैं। तो मतलब क्या है कि आपको करना क्या है कि इसमें से जो दो तार निकले हैं उसमें से एक तार आपको इसके एक सॉकेट में डालना है और जो एक्स्ट्रा तार आपने लिया था उसको दूसरे होल में डालना है। एक एक होल में जाएगा और एक दूसरे होल में जाएगा। और उसके बाद क्या है कि जो ये दो वायर बचेंगे आपके, तो यही इसी से अब हम लोग टेस्ट करेंगे किसी मोटर को, किसी फ़ैन को या किसी अदर उपकरण को। इसी से हम लोग चेक करेंगे कि ये शॉर्ट है या फिर ये सही है या ख़राब है। तो यही हमारा बल्ब ग्लो होगा और ऑफ होगा, ऑन होगा, तो इसी से हमें पता चलेगा कि ये सही है या फिर ख़राब है। तो यहाँ पे अब ये हो चुका है और यहाँ पे डालने के बाद आपको दोनों को आपस में पहले सटाना है ताकि देखिए ये बल्ब जलता है कि नहीं। अब बता दूँ बल्ब जलेगा कैसे, ऐसे जलेगा कि एक तार यहाँ से मतलब न्यूट्रल यहाँ से मिल गया इसको और फेज यहाँ से मिल गया, तो अब इसको न्यूट्रल फेज मिल गया तो ये बल्ब ग्लो हो जाएगा। तो चलिए अब बताता हूँ किस तरीके से हम लोग इसको टेस्ट में लाते हैं, मतलब कि किस तरीके से किसी मोटर को टेस्ट किया जाता है, किसी उपकरण को टेस्ट किया जाता है कि वो सही है या फिर ख़राब है। तो मान लीजिए हमारे पास एक पानी वाला मोटर है, टिल्लू पंप मोटर है, और इसको हमें चेक करना है कि ये मोटर सही है या ख़राब है, ये नहीं चल रहा है अगर, तो आपको चेक करना है कि ये सही है ये या ख़राब है। उसको टेस्ट करने के लिए आपको क्या होगा, करना होगा कि यहाँ पे देखिए एक तार जो इसका है ना, कोई एक तार उठा करके लेके जाएंगे एक पॉइंट पे, मतलब इसके दो पॉइंट, दो तार निकले रहेंगे बाहर, एक पे रखेंगे और दूसरे वाले को एक पे रखेंगे। अगर ये बल्ब ऑन हो जाता है, अगर ये बल्ब ऑन हो जाता है तो इसको कुछ परसेंट सही मानेंगे कि हाँ भाई मोटर हमारा सही है। देखिए कैसे ये ऑन होगा, ये ऐसे ऑन होगा कि यहाँ से देखिए, यहाँ से इसको न्यूट्रल पहले से मिल रहा है और फेज जब इसमें जाएगा तो इसमें बाइंडिंग की गई होती है, तार की, तार की बाइंडिंग की गई होती है। और फिर क्या होगा कि ये जब फेज यहाँ पे आएगा और यहाँ से आके तार की बाइंडिंग में घूम करके वापस से यहाँ पे आ जाएगा, जैसे कि बल्ब आपका जलने लगेगा, थोड़ा कम जलेगा लेकिन जलेगा। अगर जलने लगता है तो इसका मतलब अंदर जो बाइंडिंग की गई है ना, अंदर, अंदर जो बाइंडिंग मोटर में की गई है वो बाइंडिंग सही है, मतलब कि उसमें से कोई भी तार टूटा टूटा नहीं है, मतलब ख़राब नहीं हुआ है, मोटर जला नहीं है, इसलिए तो यहाँ से ये फेज़ की सप्लाई अंदर से घूम करके पूरे तारों में वापस आ रही है। तो इसका मतलब मानेंगे कि मोटर कुछ परसेंट सही है, लेकिन हंड्रेड परसेंट नहीं मान लेंगे, क्योंकि अभी आपको एक टेस्टिंग और करनी है। एक टेस्टिंग क्या करनी है कि इसके एक तार को, किसी एक तार को हटाना है यहाँ से और हटा करके इसको आपको ले जा करके इसके बॉडी में टच करना है, जहाँ पे पेंट नहीं लगा होगा वहाँ पे ले आके टच करना है, उसको जा करके सटा देना है। और अगर इस अवस्था में भी ये बल्ब ऑन हो जाता है, एक चीज़ यहाँ पे आपको ध्यान देना है, मोटर जब चेक करेंगे तो यहाँ पे कभी कभार क्या होता है कि फेज वाली अगर सप्लाई यहाँ पे आप बॉडी पे रखेंगे तो इसमें न्यूट्रल रहता है ना, मतलब कि बॉडी से ये ज़मीन से कनेक्ट रहता है, तो इस पर स्पार्क करता है। तो अगर स्पार्क आता है, चिंगारी आती है रखने पे और बल्ब नहीं चलता, तो इसका मतलब ये नहीं है कि मोटर ख़राब है, नहीं नहीं ऐसा नहीं है, क्योंकि ये स्पार्क तो आएगा ही है ना, चिंगारी तो आएगा ही, क्योंकि यहाँ पे ये ज़मीन से कनेक्ट है और इस मान लीजिए न्यूट्रल काम कर रहा है और जब फेज इस पर रखेंगे तो ये तो स्पार्क चिंगारी तो आएगी ही है, आएगी ही। लेकिन आपको ये नहीं समझना है कि नहीं ये मोटर साठ है, नहीं ये नहीं, क्योंकि अगर बल्ब जलता है, अगर बल्ब जलता है तब मानेंगे कि ये मोटर साठ है। अगर सिर्फ स्पार्क आता है, बल्ब नहीं जलता है, तो इसका मतलब ये मोटर साठ नहीं है। इसका मतलब ये है कि ये जो फेज वाली सप्लाई है ये बॉडी पर रखी गई। अगर ये वाला उठा करके बॉडी पर रख देते हैं और ये वाला तार यहाँ पर रख देते हैं तो ये न्यूट्रल हो गया, मोटर भी न्यूट्रल ही है, मान लीजिए ज़मीन से टच है, तो फिर ये स्पार्क ख़त्म हो जाएगा। मतलब सब मिला के ये है कि अगर बल्ब जलता है इस अवस्था में तो इसका मतलब ये बाइंडिंग साठ हो गई है। अगर बल्ब नहीं जलता है तो इसका मतलब है कि बाइंडिंग अभी सही है। अब देखिए अगर जलेगा तो कैसे जलेगा। देखिए अंदर जो तार की बाइंडिंग की गई है ना, ये बाइंडिंग पेपर के ऊपर की गई होती है। उसके मोटर के सलाट में पेपर डालते हैं और पेपर के ऊपर उस तारों को डाला जाता है। अगर किसी वजह से वो पेपर ख़राब हो जाते हैं, गल जाते हैं, ख़त्म हो जाती है उस पेपर की लाइफ, तो वो जो तार उसके ऊपर डाला गया है ना, तो वो जाके उसके बॉडी में टच हो जाता है और उसमें विद्युत सप्लाई दौड़ती है, तो उस तार के बॉडी में टच हो जाने की वजह से पूरे बॉडी में करंट आ जाता है। तो आप जब इस पर रखेंगे तो यहाँ पे एक पॉइंट रखेंगे अगर बॉडी पे, तो ये बॉडी तार से टच है और तार कहाँ से टच है, यहाँ से टच है, मतलब इसके जो तार निकला हुआ वहाँ से टच है, तो यहाँ से सप्लाई होकर के फेस की यहाँ तक पहुँच जाएगी घूमते हुए बॉडी से, तो बॉडी से और तार से, तो यहाँ पे सप्लाई आ जाएगी, जिससे कि ये बल्ब ग्लो हो जाएगा। तो इस तरीके से मतलब अगर ये जलता है तो मतलब कि उसकी जो वाइंडिंग की गई है वो वाइंडिंग साठ हो गई है मोटर से, मतलब वो मोटर के बॉडी को टच कर रही है, जिससे कि इसमें करंट आने का खतरा, मतलब करंट आ ही गया, अब बिना वाइंडिंग कराए वो सही नहीं हो सकता है। या फिर कहीं अगर कोई तार उसके अंदर से टच हो गया होगा बॉडी से, इंसुलेशन हट हटने की वजह से, तब भी ये करंट आ सकता है, तो उसको खोलना पड़ेगा। तो चलिए मान लीजिए अगर ये बल्ब नहीं जलता है, अब यहाँ पे बॉडी एक बॉडी पे रखें और एक यहाँ पे जो तार दो निकले इस पे से किसी एक पे रखें और ये नहीं जलता है। अगर जलता है तो मान लीजिए ये साठ है, इसको खोलना ही पड़ेगा, या चेक करिए कहीं कोई वायर तो इसके बॉडी में टच नहीं ना है। और अगर मान लीजिए कि नहीं जलता है तो इसका मतलब अभी मोटर ये सही है। तो अब आपको अगला पॉइंट क्या करना है, तो ये तो टेस्टिंग इतना हो गई, अब आपको इसके अंदर का जो कैपेसिटर है ना उसको चेक कर लेना है, क्योंकि कभी-कभार ऐसा होता है कि कैपेसिटर वीक हो जाता है, मतलब ख़राब हो जाता है या फिर कमज़ोर हो जाता है, जिससे कि ये मोटर हमारा ऑन नहीं हो पाता है। क्योंकि जो कैपेसिटर लगाया जाता है वो कैपेसिटर इसको विद्युत की उचित मात्रा देता रहता है, जिससे कि ये मोटर काम करता रहता है, और कैपेसिटर ख़राब हो जाने की वजह से फिर मोटर चल नहीं पाता है। तो आपको करना क्या होगा कि इसके कैपेसिटर को बाहर निकालना होगा। कैपेसिटर को यहाँ पे एक छोटा सा कैप होता है, पर कैपेसिटर किसी किसी में अंदर भी होते हैं और किस मतलब कि उस कैप में होते हैं और किसी किसी में मतलब किसी किसी मोटर में बाहर कैपेसिटर होता है, लेकिन उसका जो कनेक्शन होता है छोटा सा कैप होता है, उस कैप में होता है। तो उसको, उसके नट को, उसके स्क्रू को, दो तीन स्क्रू रहेंगे, चार स्क्रू रहेंगे, उसको खोलिए और उसके कनेक्शन को निकाल करके फिर वहाँ से कैपेसिटर को अलग करिए, सिर्फ सिर्फ कैपेसिटर के ज्वाइंट को खोल करके कैपेसिटर को बाहर निकालिए और उसके बाद फिर इसी सीरीज लैंप से आप चेक कर लीजिए उसको भी। तो चलिए मान लीजिए ये कैपेसिटर इसमें से बाहर निकालें और इसको चेक करना है कि ये कैपेसिटर सही है या ख़राब है। तो हम लोग चेक करते हैं पहले, देखिए दो बार इसमें से निकले रहेंगे, ये टेन यू एफ या फिर मान लीजिए कुछ और भी यू एफ का रहेगा। तो मान लीजिए दस एफ डी का है, घर के जो मोटर यूज किए जाते हैं पानी वाले छोटे मोटर आधे एच पी के, तो उसमें दस यू एफ का लगा होता है या बारह यू एफ का लगा होता है। तो यहाँ पे देखिए अब जब इसके पॉइंट पे इसी सीरीज लैम्प के दोनों तारों को इसके दोनों तारों पे रखना है कैपेसिटर के, और उसके बाद रख के तुरंत हटा लेना, मतलब रखेंगे तो यहाँ पे बल्ब ऑन होगा और फिर उसके बाद इसको हटा लेना है। और हटाने के बाद फिर इन दोनों को आपस में साट करना है, इसको आपस में सटाना है। अगर यहाँ से स्पार्क आता है, ज़्यादा स्पार्क आता है तो इसका मतलब सही है, और स्पार्क एकदम नहीं आता है या थोड़ा बहुत आता है तो इसका मतलब है कि भाई मोटर हमारा सही बता रहा था सीरीज। इसका मतलब यही है कि ये जो हमारा कैपेसिटर है ये कैपेसिटर ख़राब है। तो आप मार्केट से नया कैपेसिटर लेके आएँ और उस कैपेसिटर को इसमें लगाएं और लगा करके फिर दोबारा से इसको सप्लाई दें, मतलब मेन सप्लाई दें। तो उसके बाद अगर ये चलने लगता है तो इसका मतलब है कि कैपेसिटर में ही फॉल्ट था, क्योंकि हमने पहले ही टेस्ट कर लिया था, ना ये मोटर शॉर्ट है और ना ही इसकी बाइंडिंग ब्रेक हुई है, मतलब बाइंडिंग भी सही बता रहा है और ये मोटर शॉर्ट भी नहीं है, तो कैपेसिटर का ही फॉल्ट था, इसलिए अब ये चलने लगा। तो इस तरीके से आप सीरीज लैम्प बना भी सकते हैं आसानी से, और इसी तरीके से आप इसका यूज भी कर सकते हैं। अब एक चीज़ मान लीजिए आपको इसको सॉकेट में लगाना, ये भी मैं आपको बता देता हूँ कि सॉकेट में सब लोग डाल के चेक कर लेते हैं कि हाँ आ रहा है कि नहीं आ रहा है। कहीं पे आप जाएंगे मोटर बनवाने के लिए या फिर किसी शॉप पे, इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे, तो वहाँ पे लोग ऐसे उसको प्लग को लगाते हैं सॉकेट में, उसके बाद फिर दोनों तार से चेक कर लेते हैं। तो वो यही करते हैं कि यहाँ पे देखिए बता दूँ मैं आपको, वो क्या करते हैं कि ये जो इसको न्यूट्रल फेज दिया गया है ना, तो इसको न्यूट्रल फेज दे देते हैं। देखिए इसको फेज न्यूट्रल दे देते हैं, मतलब इस पर जैसे यहाँ पे दिया गया था सेम उसी तरीके से इस पर न्यूट्रल फेज दे देते हैं। इसके एक तार पे एक ये जो सिंगल तार रहेगा उस पर न्यूट्रल फेज दे देते हैं। उसके बाद जो ये आपकी टू पिन की सॉकेट रहेगी ना, जिससे वो लोग जिससे जिसमें वो लोग प्लग लगा करके चेक करते हैं, उसी में ले जा करके इसको जो दो तार से आप चेक कर रहे हैं इसको सीधा ले जा करके उसमें जोड़ देते हैं। बस इतना ही करते हैं। जो आप इससे उठा के चेक कर रहे थे तो आप वो, वो सब इससे नहीं चेक करते, ये सब ले जा करके, क्योंकि हमेशा उनको काम होता है, ये ले जा करके इसके सॉकेट में दोनों पॉइंट पे एक एक पॉइंट पे जोड़ देते हैं। फिर उसके बाद इसमें एक प्लग लगा करके, प्लग लगा लेते हैं इसमें एक, और प्लग लगा करके फिर इसमें से दो तो तार लेकर के फिर वही ले जा करके चेक करते हैं। तो वो सब क्या करते हैं, बस यही ला करके जो आप इससे चेक कर रहे थे उसको ला करके सॉकेट में इन कर देंगे और उसके बाद फिर उसमें प्लग लगाएंगे, फिर उनके पास दो तार मिल जाएगा, फिर वही तारवा से सब लोग चेक करते रहते हैं। तो इसी तरीके से वो सारे लोग क्या करते हैं, चेक करते हैं। तो आप आसानी से एकदम बना सकते हैं, एकदम ईजी है ये बनाना कि मतलब सीरीज लैंप को कैसे बनाते हैं, ये आप एकदम इजी बना सकते हैं दोनों तरीके से। अगर आप अपने घर पे यूज़ करना चाहते हैं तो आप बस एक सीरीज लैंप रखे रहें, मतलब कि एक बल्ब रखे रहें जिसमें दो तार रहे और एक एक्स्ट्रा तार भी वहीं पर रखे रहें। जब भी कोई चीज़ चेक करना हो तो बस उस बल्ब को उठाएं, सॉकेट में डालें एक तार को और एक जो एक्स्ट्रा तार है उसको सॉकेट में डालें, मतलब न्यूट्रल फेस को दे दें और फिर इसको सटाएँ आपस में। अगर ये बल्ब जलता है इसका मतलब हाँ अब ये टेस्टिंग लैंप बन चुका है। अब उसी दोनों तारों से आप किसी मोटर को चेक कर लें, किसी फ़ैन को चेक कर लें, किसी और इलेक्ट्रॉनिक उपकरण को चेक कर लें, तो आप इस तरीके से चेक कर सकते हैं एकदम इजीली। तो आप इस तरीके से इसको बना भी सकते हैं, ये जो आपका सीरीज लैंप है, और उसके बाद किस तरीके से टेस्ट किया जाता है मैंने आपको ये भी बता दिया। इसी तरीके से आप अपने फ़ैन को भी चेक कर सकते हैं, पंखे को भी, इस तरीके से मोटर को भी चेक कर सकते हैं। इसी तरीके से कभी-कभार कोई और भी इलेक्ट्रॉनिक मशीनें होती हैं उनको भी चेक कर सकते हैं आप। तो इसी तरीके से हम लोग इस सीरीज लैंप का यूज करते हैं। तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही।